बढ़ते प्रदूषण को रोकने के लिए दिल्ली सरकार की तरफ से पिछले एक महीने से युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत अलग-अलग मोर्चों पर दिल्ली के अंदर के जितने भी स्रोत हैं, जितने भी सोर्सेज हैं जो प्रदूषण पैदा करते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए सरकार काम कर रही है। दिल्ली के अंदर वैसे तो पराली बहुत कम जलती है, लेकिन इस बार लॉकडाउन और कोरोना काल की वजह से मजदूरों के घर जाने से काफ़ी मशीनों से जो है कटाई की गई। दिल्ली में पराली को जलाने की जगह गलाने के लिए राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र पूसा के साथ मिलकर के दिल्ली सरकार ने बायो डीकम्पोजर का निःशुल्क छिड़काव दिल्ली के अंदर अलग-अलग हिस्सों में धान की उपज होती है, उसमें से अब तक 1800 एकड़ खेतों में बायो डीकम्पोजर का छिड़काव हो चुका है और नजफगढ़ एरिया में कुछ जगहों पर पानी लगने से धान की कटाई अभी देर से हुई है। अगले तीन से चार दिनों में हम 2000 एकड़ छिड़काव के लक्ष्य को पूरा कर लेंगे। बायो डीकम्पोजर को लेकर के दो तीन प्रश्न थे लोगों के मन में। पहला जो सबसे बड़ा प्रश्न था कि टाइम इसमें कितना लगेगा और क्या बायो डीकम्पोजर का उपयोग करने के बाद अगले फसल की बुआई समय से हो सकती है। हम लोगों ने तेरह तारीख को इसकी शुरुआत की थी हिरनकी से, और आप सब लोगों की उपस्थिति में मुख्यमंत्री जी ने जा कर के वहाँ अवलोकन किया और वहाँ पर लगभग 90 से पंचानवे प्रतिशत पराली गल करके खाद में तब्दील हो चुकी है। लेकिन वो एक घटना थी। दिल्ली के सभी हिस्सों में हमने बायो डीकम्पोजर का छिड़काव किया है और पूरे दिल्ली के अंदर इसका क्या इम्पैक्ट रहा है, इसके लिए सरकार Pusa bio decomposer impact assessment committee का गठन कर रही है। ये इम्पैक्ट असेसमेंट कमेटी पंद्रह सदस्यीय कमेटी होगी, जो दिल्ली के अलग अलग क्षेत्रों में नॉर्थ, वेस्ट और साउथ जहां पर धान की खेती होती है और जहां छिड़काव हुआ है, असेसमेंट कमेटी के मेंबर वहां जा करके ग्राउंड रियलिटी चेक करेंगे कि इस पूरे बायो डिकम्पोजर का क्या इम्पैक्ट हुआ है। इसमें पांच माननीय विधायक सदस्य होंगे, जिसमें नरेला के विधायक माननीय शरद चौहान, बवाना के जय भगवान उपकार, मुंडका के विधायक श्री धर्मपाल लाकड़ा, मटियाला के विधायक श्री गुलाब सिंह यादव और बृजवासन के विधायक बी एस जून। ये पांच मेंबर चुने हुए प्रतिनिधि होंगे। पांच मेंबर इस असेसमेंट कमेटी में कृषि विभाग के अधिकारी होंगे, जो अलग अलग एरिया में वहाँ पे इस पूरे प्रोसेस को कंडक्ट कर रहे हैं। और इनके साथ साथ पांच मेंबर पूसा इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिक होंगे, जो जिनके मार्गदर्शन में, निर्देशन में ये सारा काम हो रहा है। तो ये पंद्रह सदस्यीय कमेटी अगले एक हफ्ते में अपना एक असेसमेंट रिपोर्ट सरकार को सबमिट करेगी और इस पूरे रिपोर्ट को हम दिवाली के बाद सुप्रीम माननीय सुप्रीम कोर्ट ने Pollution के केस को हियरिंग करने के लिए बोला है, तो इस पूरे रिपोर्ट को हम दिवाली के बाद जब हियरिंग होगी तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय के सम्मुख हम इस रिपोर्ट को सबमिट करेंगे। और इस निवेदन के साथ कि केंद्र सरकार ने अभी नया कमीशन बनाया है, मैं उन सभी सदस्यों को बधाई देना चाहता हूं जिन्होंने एम एम कुट्टी जी की अध्यक्षता में जिम्मेदारी संभाली है, जैसा केंद्र सरकार ने आज सुप्रीम कोर्ट को सूचित किया है। और ये भी चाहता हूं कि कम से कम ये कमीशन आज दिल्ली के सामने, प्रदूषण दिल्ली से भी पैदा होता है, लेकिन आज जो संकट गहराया है उस संकट में 44 परसेंट जो कल का आंकड़ा है कि 44 परसेंट जो Pollution है वो पराली की वजह से हो रहा है। करना पड़ता तो सरकार ने यह निर्णय लिया है कि इस पूरे असेसमेंट कमेटी की रिपोर्ट को हम माननीय सर्वोच्च न्यायालय के सम्मुख भी रखेंगे और ये उम्मीद भी करते हैं कि नया कमीशन दिल्ली के अंदर सबसे कम पैसे में जो सलूशन पैदा हुआ है, जो समाधान पैदा हुआ है, जिससे पराली को जलाने की जगह गलाया जा सकता है। और अभी उत्तर प्रदेश में हमने खबर पढ़ी, किसानों के ऊपर एफआईआर हो रहा है, कई लोगों को जेल में बंद कर दिया गया। यह समाधान नहीं है पराली का। पराली का समाधान है केंद्र सरकार आज जितना पैसा खर्च कर रही है, सब्सिडी दे रही है मशीन खरीदने के लिए, उससे एक चौथाई पैसे में ही चारों तरफ निःशुल्क सरकार की तरफ से बायो डीकंपोजर का छिड़काव किया जा सकता है। दिल्ली के अंदर मैं बताना चाहता हूं, लगभग उन्होंने दो करोड़ रुपए का बजट दिया है किसान मशीन खरीदें, जिसमें 50 परसेंट किसानों को भी अपना पैसा लगाना है। हमने 20 लाख रुपए खर्च किए हैं, दिल्ली सरकार ने 20 लाख रुपए लगाए हैं और 20 लाख रुपए में दिल्ली के अंदर जितने भी कृषि जो धान की होती है खेती, उन पर हमने छिड़काव करा दिया। किसानों को कोई हेडेक लेने की जरूरत नहीं है। इसलिए किसानों पे एफआईआर करना, उनको जेल भेजने की जगह सरकारों को, चूंकि ये राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र द्वारा ये सारा प्रयोग हो रहा है, सभी राज्यों में ये कमीशन इसको इंश्योर अगर करे कि सभी राज्य सरकारें केंद्र सरकार मिलकर के निःशुल्क हर जिले में टीम गठित की जाए और इसका छिड़काव किया जाए। मुझे लगता है इस बार तो देर हो चुकी है, समय रहते केंद्र सरकार ने नहीं सुनी ये बात, लेकिन अगले बार से कम से कम दिल्ली के लोगों को इस पराली के संकट से मुक्ति मिल सकती है।